अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खुश रहें और अपने ख्याल रखें। आज मैं एक नई कहानी के साथ हाजिर हुई हूँ। कहानी का नाम है आखिरी कोशिश, जो हयातुल्लाह अंसारी की लिखी हुई है। ये अफसाने हमारी ज़िंदगी की सच्चाई है और ये जो उर्दू अफसाना है, हिंदुस्तान की बदतरीन इक़्तिसादी दौर की पैदावार है। ये हमारे मुल्क की गरीबी, भुखमरी और गरीब लोगों की कहानी है। तो आइए शुरू करते हैं आखिरी कोशिश। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टिकट बाबू ने गेट पर घसीटे को रोककर कहा, टिकट। घसीटे ने घिघिया कर बाबू की तरफ़ देखा। उन्होंने माँ की गाली देकर उसे फाटक के बाहर ढकेल दिया। ऐसे भिखमंगों के साथ जब वो बिला टिकट सफ़र करें और क्या ही किया जा सकता है। घसीटे ने स्टेशन से बाहर निकलकर इत्मीनान की सांस ली कि खुदा खुदा करके सफ़र ख़त्म हुआ। रास्ता भर टिकट बाबुओं की गालियाँ सुनी, ठोकरें सही, बीसियों बार रेल से उतारा गया। एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन पैदल भी चलना पड़ा। एक दिन के सफ़र में बाईस दिन लगे, मगर इन बातों से क्या? किसी ना किसी तरह अपने वतन तो पहुँच गए। वतन, पच्चीस बरस के बाद वतन। हाँ पच्चीस ही बरस तो हुए। जब मैं कलकत्ता पहुँचा तो काली मिल खुली थी और अब लोग कहते हैं कि इसको खुले पच्चीस बरस से ज़्यादा हो गए। आ गए वतन। हाँ अब फासला ही क्या है? अगर याद गलती नहीं करती है तो दो कोस का कच्चा रास्ता और दो घंटा की बात। अपना घर, अपने लोग, वो नेमतें जिनका पच्चीस साल से मज़ा नहीं चखा। कलकत्ता में घर के नाम को सड़क थी, या दुकानों के तख्ते, या फिर शहर से मीलों दूर ठेकादार की झोपड़ियाँ, जिसकी ज़मीन पर इतने आदमी होते थे कि करवट लेने भर की जगह ना मिलती थी। रहे अपने लोग, सो वहाँ अपना कौन था? सब गर्ज के बंदे। बेईमान, हरामजादे, एक वो साला था भोंदू और दूसरा था भूरा। और वो डायन भंगवी जो खोंचे की सारी आमदनी खा गई। वो मिलों के मजदूर भाई हैं भाई हैं, मगर मजदूरी का मौका आए कि हर एक को अपनी अपनी पड़ गई। जहाँ जाओ कोई दूसरा मजदूर सिफारिश लिए मौजूद। यहाँ सिफारिश करने वाला कौन था? जब जेलर ने आकर मुझे हुक्म सुनाया है कि तेरी मियाद ख़त्म तो आँखों से ना जाने क्यों आँसू निकल आए। बस एकदम से घर की याद आ गई। घर क्या चीज़ है?
घसीटे को यकीन था कि 25 साल की थकी मांदी आत्मा को घर पहुँचते ही सुकून मिल जाएगा और अब और घर अब करीब था। स्टेशन से कुछ दूर आकर घसीटे भौचक्का सा रह गया। यहाँ की दुनिया ही अब और थी। खेतों और बागों की जगह एक शक्कर मिल खड़ी, धुआँ उड़ा रही थी, जिसकी इमारतें यहाँ से वहाँ तक नज़र आती थी। कच्ची सड़क की जगह अब पक्की सड़क थी और इसके बराबर मिल तक रेल की पटरियाँ बिछी हुई थी। सड़क खूब आबाद थी। मजदूरों के बहुत से छोटे छोटे गोल आ जा रहे थे। इतनी देर में कई मोटरें फर्राटे भरती निकल गई थी। एक मालगाड़ी छुक छुक करती जा रही थी। गर्ज के जोग्राफिया इतना बदल गया था कि रास्ता पहचानना बस से बाहर था। लेकिन फिर भी घसीटे का दिल इस बात पर राज़ी ना हुआ कि मैं अपने स्टेशन पर उतरकर अपने ही कस्बा का रास्ता पूछूँ। ये आप ही आप एक तरफ़ मुड़ गया। थोड़ी दूर आकर जब शक्कर मिल की हदें ख़त्म होने लगीं और ओख की खेतों और बागों का सिलसिला आ गया, तब इसके दिल ने धड़क कर कहा, मेरा रास्ता ठीक है। डेढ़ कोस चलने के बाद अपने कस्बे के ताड़ दिखाई देने लगे। जरा और चलकर शाही जमाने के एक टूटी हुई मस्जिद मिली, जिसका एक मीनार तो नाचती हुई बेलों से मंढा और जंगली कबूतरों से आबाद था। और दूसरा तकरीबन मुस्लिम, मुसल्लम ज़मीन पर लेटा हुआ काई की मखमलें चादर ओढ़े था। इस पर नज़र पड़ना थी कि बचपन की हितक, बचपन की बहुत सी छोटी छोटी यादें जो कब की भूल चुकी थीं, पच्चीस वर्षों के भारी बोझ के नीचे एकदम फड़फड़ा कर तड़प कर निकल आईं और कमसिन देहाती छोकरियों के साथ सामने उचकने कूदने लगे। वो जमाना आँखों के सामने फिर गया जब इस मस्जिद के गिर्द पानी भर जाता था और गाँव भर के लौंडे नंगे इसमें नहाते थे। इस वक्त में ये खड़ा मीनारियों ही खड़ा था। इस वक्त में ये खड़ा मीनार यूँ ही खड़ा था और लेटा मीनार यूँ ही लेटा था। आगे चलकर बरगद का दरख्त मिला। ये वो जगह थी जहाँ हीरा, बफाती, बुलाकी, तीनों नेवला, सूरज, बल्ली और वह कुआँ, साला क्या नाम था उसका और कौन कौन सारी की सारी टोली जमा होती थी और दिन दिन भर सियारामा डंडा उड़ा करता था। वो गढ़प्पा के इस पार अमरूद का एक बाग था। इस पर कभी कभी लौंडा डाका पड़ा करता था। लौंडे घुस गए और चुपके चुपके कच्चे पक्के अमरूद नोच नोच कर जेबों में भरने लगे और खुआला माँ बहन की सुनाता दौड़ा दौड़ा इधर आना आनन फानन में सब हुआ हो गए। एक बार ऐसा हुआ कि लौंडे अमरूद खसोट रहे थे कि उधर से एक फकीरनी आ निकली, जो मनमना मनमना कर गा रही थी। कुछ लौंडों को सूझी शरारत, वो चुड़ैल चुड़ैल चिल्लाकर भागे। फिर क्या था, सब सर पर पांव रखकर भागे। बुला, बुलाती रह गया। अरे डर के मारे इसकी जो घिघी बंधी और जो लगा है फकीरनी के सामने हाथ जोड़ने। घसीटे ये याद कर बेख्तियार हंस पड़ा। सूरज दिन भर का सफर तय करके उफक के करीब पहुंच चुका था। धूप में मुलायमत आ गई थी और हवा में खुशगवार खुनकी। रास्ते के एक तरफ पतावर के हरे भरे झंड थे, जिनके बीच बीच से बूढ़ी सरकियां सरदों को निकाले, सुरों को निकाले जवानों की तरह खड़ी होने की कोशिश कर रही थी। दूसरे तरफ आसमान के किनारे तक खेतों और अमरूद के बागों का सिलसिला चला गया था। बसेरा लेने वाली मैनाओं और कौओं का शोर, खेतों से वापस आने वाले बैलों की घंटियां, हिला हिलके हट हटा बागों के रखवालों की हू हू, इन सब से हो इसी तरह बसी हुई थी जैसे पतावरों की भीनी भीनी मीठी मीठी खुशबू से मालूम होता था कि सारी दुनिया एक बहुत बड़ा घर है, जिसके रहने वाले यानी खेत, दरख्त, हवा, आने वाली सदाएं और खुशबू सब करीबी रिश्तेदार हैं और खुशी खुशी मिलजुल कर रहते हैं। किसानों का एक जत्था खेतों से वापस आता हुआ मिला। आगे आगे एक लड़की फटी ओढ़नी सर से लपेटे गाती चली जा रही थी। इसके पीछे हलों को कंधे पर रखे बैलों को हकाते छह सात मर्द थे। इन लोगों ने फटे हाल घसीटे की तरफ तवज्जो ना की, मगर जैसे ही घसीटे की इनमें से एक शख्स से निगाह मिली, वो बेइख्तियार मुस्कुरा दिया, जैसे कोई दूर दराज सफर से आने वाला अपने अजीजों को देखकर मुस्कुरा देता है। उधर सूरज उफक के दामन में छुपा और इधर कस्बा आ गया। इसका निशान एक अकल खड़ा ताड़ था, जिससे कुछ दूर हटकर आम के चार बूढ़े दरख्त शाम का धुंधलका ओढ़े किसी याद में खोए खड़े थे। इस मुकाम से एक बहुत रोमान भरी याद अंगड़ाई ले कर उठी और घसीटे के पांव थाम लिए। वो बिला इरादा खड़ा हो गया। वो सामने की झाड़ी और गढ़िया यहीं दुलारी से छुप छुप कर मिलते थे। वो भरे भरे जिस्म की जिन्हें ऐसी दुलारी जिसके ना रूठने का ठीक पता चलता था और ना मरने का। वहाँ बैठकर वो दुलारी का इंतज़ार करता था। तो दिल में क्या क्या नक्शे बनते थे। शहर जाऊँगा, नौकरी करूँगा, दोनों वक्त चने चबाऊँगा, मगर रुपया जोड़ जोड़ कर रखूँगा। फिर जब ढाई सौ रुपये हो जाएगा तो वापस आऊँगा और हीरा लाल की तरह एकदम से एक गोई बैल लेकर खेती शुरू करूँगा। इसी वक्त दुलारी मेरी कितनी खुशामदें करेगी। मैं तो कम से कम दो महीने तक इससे बात भी ना करूँगा। बस एक जगह टहलने आ जाया करूँगा। वो आएगी ज़रूर और वहाँ दरख्त के जड़ पर बैठ गढ़िया में ढीले फे, ढेले फेंकेगी, गुनगुनाएगी, मेरी तरफ़ कन अखियों से देख देख कर हंसेगी। बड़ी चुड़ैल थी, न जाने अब कहाँ है। घसीटे दरख्तों के अंदर घुस कर देखने लगा। पुरानी गढ़िया अब तक है। हाँ है तो, और वो सामने जमनी का दरख्त भी है जिसके जड़ पर वो बैठती थी। क्या जमाना था। घसीटे दरख्तों से निकलकर सड़क पर आ गया और कस्बे के अंदर चला गया। मगर अब के अब उसकी चाल धीमी थी। वो इन यादों में ऐसा डूब गया था कि आँखें देखना और कान सुनना भूल गए थे। एकाएक एक मोटर एक मोड़ पर चौंक पड़ा, जैसे कोई बिसरी बात एकदम याद आ गई हो। यही जगह तो है, हाँ, यही अब्बा ने दो चांटे मारकर मेरे गले से शब्बन मियाँ की कमीज का बटन नोच लिया था। इधर शब्बन मियाँ घर के अंदर आए और उधर डांट लगाई, घसीटे घसीटे किधर मर गया। टांगे फैलाकर दोनों बूट मेरे मुँह की तरफ़ बढ़ा दिए। इनको उतारो, फिर जुराबें उतार दो, फिर उंगलियों को तौलिए से पोछो, फिर जूती लाकर पाँव के नीचे धरो। शब्बन मियाँ की चीज़ें देख देख कर जी चाहता था कि इनमें से दो एक हमारे पास भी होती। हमारे पास क्या था? एक फटा कुर्ता, पाजामा पहने रहते थे। जब वो बिल्कुल चीथड़े हो जाता तो खां साहेबन फिर किसी का पुराना धुराना जोड़ा दे देती। फिर फाड़ लाया, इसके बदन पर तो कांटे हैं, ये कहाँ से खोचा लगाया है? कमीने को कभी तमीज ना आएगी। एक बार शब्बन मियाँ के कमरे में जो गया तो देखता क्या हूँ कि कमीज के कफ के दो बटन पलंग पर पड़े चमचम कर रहे हैं। इस वक्त कुछ ऐसे प्यारे मालूम हुए कि मैंने चुपके से एक मुट्ठी में दबा लिया। थोड़ी देर में शब्बन मियाँ चिल्लाने लगे, एक बटन क्या हुआ? कौन ले गया? मैंने जी में कहा, मैं लाया हूँ। कहो, क्या कहते हो? बटन तो ना दूँगा, चाहे कुछ करो, बल्कि अब तो तुम्हारे घर का काम भी ना करूँगा। सबकी आँख बचाकर बाहर चला आया। मेरी कमीज में आस्तीन कहाँ थी? मैंने वो बटन गले में इस तरह लगाया कि बटन और जंजीरों दोनों चीज़ें बाहर चमचम करें और फिर दिन भर भूखा प्यासा खेतों खेतों घूमता रहा। जब रात आ गई तब फ़िक्र हुई कि अब कहाँ जाऊँ। मैं इधर उधर दुबकता फिरता था कि अब्बा ने जो मेरी खोज में लगे थे देख लिया। तो शब्बन मियाँ का सोने का बटन ले आया। सोने का बटन? दो थप्पड़ पड़े थे कि मैं भागा। सोने का बटन कलकत्ता में चार पैसे पत्ता मिलता है, जितने चाहो इतने ले लो। छप्परों और नीची नीची कच्ची दीवारों पर शाम की सौली रंगत छा गई। फिजा में हल्की हल्की खुनकी थी, जिससे दिल को अजीब सा सुकून मिलता था। घरों में चूल्हे जल गए थे, जिनका धुआँ और सुर्खी छप्परों से निकल निकल कर बिला किसी घबराहट के ऊपर चढ़ रहे थे। पुकारने और ज़ोर ज़ोर से बातें करने की आवाज़ें आ रही थीं, जो अपने साथ दिन भर की थकान को लिए भागी जा रही थी। द्वारे पर लड़के लड़कियाँ ऊँचा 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 नीचा खेल रहे थे और बेहद शोर मचा रहे थे, जैसे बसेरा लेते वक्त जंगली मीनाएँ। एक घोड़ा दिन भर दौड़ धूप करके अभी अभी थान पर आया था और खुशी से हिनहिना रहा था। आखिर मस्जिद आ गई। इसके बगल से घसीटे का रास्ता जाता था। पहली तारीखों का हिलाल मस्जिद के एक मीनार से लगा हुआ चमक रहा था। उसे देखकर घसीटे को एक बारात याद आ गई, जो बाजे गाजे लिए मशलें जलाए एक कमज़ोर सी नाव पर चढ़ी। गंगा की खूनी लहरों को पार करके किनारे आ उतरी थी। बगिया भी आ गई। इसके पार आबादी से जरा निकलकर घर था। घसीटे का दिल उम्मीदों से ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा और साथ साथ खुशी के मारे आँसू निकल पड़े। आँखों के सामने घर की तस्वीर फिर गई। बड़ा साफ़ सुथरा लेता लीपा पोता छप्पर, दो बड़ी बड़ी अनाज की खटिया, रात को माँ ना मालूम कब से उठकर माँ का घरर घड़ल चक्की पीसना और इस पर गाना। मोरी छागल ना बोले, दिन को काम काज करके घर आओ लाख चिल्लाओ, अम्मा रोटी दे, अम्मा रोटी दे, और चिल्लाते चिल्लाते थक जाओ। रो धोकर अम्मा इसी तरह पैसे पीसे चली जाती हैं। जब इसका जी चाहता तब उठकर चूल्हा जलाती। जमिया और शबरातन, ओह, दोनों को अम्मा कितना मारती थी। और थी भी वो भी दोनों बड़ी हरामजादी।
कभी जो काम करते, इधर अब्बा कुल्हाड़ी कंधे पर रखे, बकरियाँ हाँकता घर में घुसता और उधर चिल्लाने लगता। उधर अम्मा पर गुस्सा आया और जोटे पकड़कर धोए धोए वाहरी अम्मा, जहाँ किसी का जी खराब हुआ, इसके जी को लग गई। फिर तो ये है, अरे आ तेरा सर दाब दूँ, इधर आ जरा गुजरातन, चांदनी में बैठकर ना खा। दोनों वक्त मिलते हैं, ना चिल्ला, हर वक्त टुटका उतार रही है। आने जाने वालों से पूछ पूछ कर दवा पिला रही है। खाने की कितनी शौकीन थे। कच्चे पक्के, गले सड़े, खट्टे मीठे, जैसे ही आम मिल जाए, बड़े मज़े से बैठकर खा जाती थी। कच्चे पक्के अमरूद, झर बैरियाँ, खेते, क्या और क्या क्या सब शौक से खाती थी, मगर बच्चों का खाना उसे बुरा नहीं लगता था। वो किस्सा जो हुआ था कि अम्मा को कहीं से गुड़ की भेली मिल गई, उसने ताक में रख दी। मैं इधर से आऊँ, चुरा कर एक टुकड़ा मुँह में रख लूँ। शाम को अब्बा ने जो देखा, जरा सा गुड़ था, वो लगे डकारने। कौन खा गया? अम्मा समझ गई। सहूलियत से बोली, चूहा खा गया होगा। तू खा गई है? तो क्या चूहे बिल्ली गुड़ खाते हैं? अम्मा ने कहा, क्यों? क्या इनमें जान नहीं है? मैंने भी कहा, देखो जब शहर से कमा कर लौटूँगा तो गुड़ की एक पारी भी लाऊँगा। तब तो यही अब्बा चटखारे मार रहे होंगे। वाह, क्या मज़ा है। जमिया और शबरातन आँखें फैला फैला कर तकेंगी। मुँह से पानी छूटेगा। घर में अब कौन होगा? अब्बा, अम्मा, भला क्या ज़िंदा होंगे? सत्ती, सत्तर अस्सी बरस कौन जीता है? जमिया और शबरातन कहीं ब्याह दी गई होंगी। हाँ फकीरा नौजवान होगा। भूरे के तो बीवी बच्चे होंगे और बकरियाँ, ओहो, कल्लू के तो नातनों की नातनी होंगी। कल्लू ज़िंदा हो तो पहचानेगी। जब भूखी होती थी तो मेरे तरफ़ देख देख कर कैसा मेमे करती थी। सामने घर के नहीं, बगिया से बाहर आते ही घसीटे के दिल ने धड़क कर बड़ी बेताबी से पूछा, वो जगह थी वो? हाँ वहाँ कुछ है तो ज़रूर। शुरू तारीखों की ओस की मारी बीमार चांदनी में अंधेरे उजाले का एक ढेर नज़र आया। एक दीवार थी जिसका आधा हिस्सा तो टीले की तरह ढेर था। आधा जो खड़ा था इस पर एक टूटा फूटा छप्पर था, जिसका फूस धुआँ खाए हुए मकड़ी के जाले की तरह हर तरफ़ झोल रहा था। छप्पर के सामने की तरफ़ चौहद्दी की जगह झांगड़ों, ताड़ के पत्तों और किसी सूखी बैल का मिला जुला एक अड़म था, जिनके पतले पतले टेढ़े मेढ़े साए केचुओं और कनखजूरों की तरह ज़मीन पर बजबजा रहे थे।
घर अपने सन्नाटे में कब्रिस्तान था। अंदर न चूल्हा जल रहा था, न चिराग। घर की एक एक चीज़ पुकार पुकार कर कह रही थी, हम खुद टुकड़े टुकड़े को मोहताज हैं, तुमको क्या खिलाएँगे? यही घर था जहाँ मुसाफिर की थकी मांदी, यही घर था जहाँ मुसाफिर की थकी मांदी आत्मा को चैन की तलाश थी। घसीटे को उम्मीदों का चमन जिसे वह बाईस रोज से पच्चीस बरसों के कुचले अरमानों के खून से सींच रहा था, एक बार ही मुरझा गया। इसका दिल बार बार शक दिलाता कि ये घर खाली होगा। वो लोग कहें और उठ गए होंगे और बार बार बकरियों के मौत की कराहिंदा और नाबदान की सलाहिंद जो बोझल हुआ उसे दबी हुई घर के गिर्द मुकीद थी। इन बालू के घरौंदों को ढा देती। घसीटे आध घंटे तक जहाँ तहां खड़ा रहा। इसमें इतनी हिम्मत ना हुई कि अंदर जाता या किसी को आवाज़ देता। दूर कहीं पर एक पिल्ला रो रहा था। रफ्ता रफ्ता इसकी आवाज़ से एक तरह की ढारस बंधी और ये खनकार, खनकारा जवाब ना मिलने पर फिर खखारा। बार बार खकारने पर कोई दबे पांव बाहर आया और राजदारना लहजे में बोला, अंदर चली आओ ना। इस धोखे से घसीटे की हिम्मत और सुकड़ गई। अब की वो सहारा लेने को सचमुच खकारा, फिर कहने लगा, कौन फकीरा? हाँ, फकीरा जरा चिढ़कर बोला, तुम कौन? जरा इधर आओ। फकीरा निकलकर करीब आया और बोला, तुम कौन हो? यहाँ क्या कर रहे हो? जरा सुनो तो भाई, तुम फकीरा हो ना? हाँ, कह तो दिया। तुम यहीं रहते हो? घसीटे की आवाज़ में कुछ इतना प्यार था कि फकीरा का गुस्सा तो गायब हो गया, मगर इसकी समझ में ना आया कि ये शख्स कौन है और क्या चाहता है। दूसरी तरफ़ घसीटे की समझ में ना आता था कि अपने को कैसे पहचानवाए। उसे ख्याल तक ना आया था कि अपने घर पहुंचकर ये काम भी करना होगा। आखिर दिल को कड़ा करके बोला, मैं बाईस रोज का सफ़र करके आ रहा हूँ तुम्हारे पास। अब भी फकीरा कुछ नहीं समझा, मगर बिला इरादा इसकी जबान से निकल गया, तो अंदर आओ। अंदर आकर घसीटे की हिम्मत बंधी और साथ ही राहत पाने की उम्मीद भी। बिला वजह हरियाणे लगी। फकीरा ने दिला दिया सलाई खींचकर चिराग जलाया। छप्पर के नीचे सात बकरियाँ और बकरियों के बच्चे बंधे थे।
उन्हीं से शायद घराने की रोटी चलती थी। जरा इधर हटकर ज़मीन पर एक छेदा टाट बिछा था, जिस पर एक मैली सी चीज़ जो शायद कभी रजाई हो मगर चीथड़ा होकर गुमनाम हो गई थी, ओढ़ने के लिए पड़ी थी। घसीटे ने टाट पर बैठकर कपकपाते चिराग की धुंधली रोशनी में फकीरा को गौर से देखा। दुबला पतला आँखें अंदर धसी हुई और बेनूर चेहरे की खाल जूते के चमड़े की तरह खुरदरी और इस पर दोनों तरफ़ दो लंबी लंबी झुर्रियाँ, जैसे कच्ची दीवार पर बरखा के पानी की लकीरें। बाल खिचड़ी जिनमें सफेदी ज़्यादा थी। ये था घसीटा का जवान भाई फकीरा। मुसीबत ज़दा घसीटे देखने में इससे ज़्यादा जवान था। घसीटे इसकी तरफ़ प्यार भरी नज़रों से देखकर बोला, भैया, तुम तो जवानी में ही बूढ़ा गए। फकीरा ठंडी सांस भरकर बोला, जवानी तो खिलाई पिलाई से ठहरती है। सच है भैया, भूरा जमिया और शबरातन कहाँ है? अब फकीरा ठटका, पहले तुम ये बताओ कि तुम कौन हो? घसीटे तो नहीं हो? हाँ घसीटे हूँ, और कौन? बाईस दिन ठोकरें खाकर आ रहा हूँ। भैया कहकर फकीरा इससे लिपट गया। घसीटे ने भी भींच कर इसे लिपटा लिया और जैसे कोई सोता फूट जाए, इसके आंसुएँ धुल धुल बहने लगे। फकीरा भी रो दिया। थोड़ी देर तक दोनों रोते रहे। फिर फकीरा ने अपने आंसुएँ पोंछे और घसीटों को ढारस दिलाई कि अब ना रोए, ये तो खुशी की बात है कि तुम घर आ गए। अम्मा को देखोगे? घसीटों की आंसुओं से लबरेज आँखें हैरत से फैल गई। अम्मा, है क्या? हाँ। छप्पर के एक कोने में चीथड़ों का ढेर लगा था। फकीरा इसकी तरफ़ उंगली उठाकर बोला, वो पड़ी है। घसीटे और मोहब्बत और इश्तियाक के जोश में उधर भागा। यहाँ चीथड़ों के अंबार में दफन एक इंसानी पंजर पड़ा था, जिस पर मुरझाई हुई बदरंग गंदी खाल ढीले कपड़ों की तरह झूल रही थी। सर के बाल बीमार बकरी के दुम के नीचे के बालों की तरह मैल कुचैल में लथड़ कर नमदे की तरह जम गए थे। आँखें धूल में सौंधी कौड़ियों की तरह बेरंग अपने वीरान हलकों में डगर डगर कर रही थी। इनको कुएँ, कीचड़ और आंसुओं में लथपथ थे। गाल की जगह एक पतली सी खाल रह गई थी, जो दांतों के गायब होने से कई हितों में होकर जबड़ों के नीचे आ गई आ गई थी। गाल के ऊपर की हड्डियों पर कुछ भोलापन सा था। बदगोश्त हो या हुरम, जैसे रोते रोते हुरम आ गया हो। गर्दन इतनी सूखी थी कि एक एक रग नज़र आ रही थी। नंगे सीने पर छातियाँ लटक रही थी, जैसे भींची हुई उल्टी बंडी की खाले जेबें। चेहरे की एक एक झुर्री सख्त घिनौनी मुसीबतों की महर थी, जिसे देखकर बेख्तियार धाड़े मार मार कर रोने को जी चाहता था।
फकीरा चिराग लेकर आया। रोशनी देखते ही बुढ़िया कुछ बकने लगी और दाहिने हाथ की उंगलियों से झूठ मूठ का निवाला बनाकर अपने मुँह की तरफ़ बार बार ले जाने लगी, जैसे गोंगा खाने को मांगे। बुढ़िया ना मालूम क्या कह रही थी, मगर सुनने में सिर्फ़ ये आया था, बाब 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 बाब। इसकी आवाज़ ऐसे वीरानी के मारे गाँव की याद ताज़ा करती थी, जहाँ के रहने वाले आग से जल मरे थे। और अब इस के खंडरों में दिन को बंदर चीखते और रात को सियार रोते थे। फकीरा ने घसीटे की तरफ़ देखकर कहा, जब इसके पास आओ, ये इसी तरह खाना मांगने लगती है। चाहे जितना खिलाओ, इसका जी नहीं भरता। मुँह से निकल निकल पड़ता है, फिर भी मांगे जाती है। आखिर घसीटे बड़ी कोशिश से बोला, अम्मा, आवाज़ बता रही थी कि इसका दिल अंदर ही अंदर कराह रहा था। फकीरा ने कहा, ना वो सुनती है, ना समझती है, बस खाने की बात समझती है। बुढ़िया का पोपला मुँह धोकनी की तरह चल रहा था। बाब की आवाज़ निकल रही थी और उंगलियों का बना हुआ निवाला बार बार मुँह की तरफ़ जा रहा था। मगर इन हरकतों पर भी यकीन ना आता था ये पंजर ज़िंदा है। ये वही चूड़ी, चौड़ी चकली तंदुरुस्त अम्मा थी, जो मुँह अंधेरे से दोपहर तक मुसलसल चक्की पिसाई करती थी, जिसे दिन रात यही धुन सवा रहती थी कि किसी तरह घर की हालात संभल जाए। इसने कैसा कैसा अपना जी मारा, जरा जरा सी चीज़ के लिए कैसा कैसा तरसती रही। घसीटे के दिल में माँ के लिए तरस भरा प्यार उबल पड़ा, जो हाथ फैला फैला कर ये दुआ मांगने लगा, ऐ खुदा, इसकी मुश्किल आसान कर और अब तो इसे नापाक दुनिया से उठा ले। अगर इस वक्त घसीटे की आँखें रो देती तो उसे सुकून मिल जाता, मगर अफसोस आंसुओं जैसी नेमत कोसों दूर थी। फकीरा के लिए एक नज़ारे में कोई ख़ास बात नहीं थी। इसने कहा, भैया, तुम जरा हाथ मुँह धो लो, मैं खाने पीने का कुछ सुविधा करता हूँ। फकीरा भागता हुआ बगिया के उस पार जोगियों के घर से आध सिर ज्वार का आटा उधार मांग लाया और फिर चूल्हा जलाकर रोटियाँ पकाने बैठ गया। घसीटे भी चूल्हे के पास आ बैठा और बोला, इतना आटा क्या तुमने अभी नहीं खाया? नहीं, आज आटा खत्म हो गया था। तो मैंने कहा, एक रात यूँ ही सही, अब खेती नहीं होती। वो कब की बंद हो गई। अब्बा के मरने के बाद भूरे को जेल हो गई, मैं अकेला रह गया। दो बरस तक तरकारियाँ वरकारियाँ बोई, मगर वो बिकी बिकाती नहीं, लगान तक नहीं अदा हुआ। भूरे काहे में पकड़ा गया?
सोनी चंद की एक बकरी बेच दी थी, पर जब जेल से छूटकर यहाँ आया तो इसकी बीवी दूसरे के घर बैठ चुकी थी। ये फौजदारी करने पर तैयार हो गया, मगर इसकी तरफ़ से कोई काहे को खड़ा होता। दो महीने सबको गालियाँ देता रहा, फिर एक रात कहने लगा, फकीरा मुझसे तो अब तेरी तरह ना भूखों मरा जाएगा और ना इस गाँव में रहा जाएगा। बला से जेल हो जाए, चार दिन ऐश तो कर लेंगे। दूसरे दिन मुँह अंधेरे कहीं निकल गया। बाकी कहता था कि अब फिर जेल पहुँच गया है। जमिया और शबरातन कहाँ है? जमिया हरामजादी किसी के साथ भाग गई। शबरातन का दस कोस पर तकिया वालों में ब्याह हो गया। एक अमरूद का बाग है, किसी तरह गुजर बसर हो जाती है, मगर कभी माँ को नहीं पूछती। जरा देर खामोशी रही, फिर फकीरा रोटी के किनारों को अंगारों पर सेकते हुए बोला, तुम्हारे जाने के बाद भैया वो आफतें आई, सब घर मिट गया। वो भी क्या जमाना था। अब्बा कहा करते थे, ये सब पिल्ले पेट भरे ने पेट भरे, सच कहते थे। इस जमाने में तो कोई रात ऐसी नहीं गुजरी जब चूल्हा ना जला हो। घसीटे लंबी सी ठंडी सांस भरकर चुप हो गया। लपकते कोलों की तरफ़ तक, तकने लगा, जैसे इनमें पुराने दिनों की ढूंढ रहा हो। फकीरा ने इस सन्नाटे को तोड़ा। कहाँ कहाँ रहे घसीटे? हम कलकत्ता जाकर ऐसे फंसे कि खत पत्थर को भी चार पैसे ना बचे। घर याद कर कर के कितनी बार रोना आया। बड़ी कठिन गुजरी। वहाँ मिलों की खाक छानी। उम्मीदवारों में काम किया। भूत घर में रुई धूनी। हफ्तों कब्ज रहता था। चार साल रिक्शा चलाई, फिर खुंचा लगाया। अरे फकीरा, बड़ा कठिन है कलकत्ता में रहना। जिसके दो चार जानने वाले हों और जिसके पास लेने देने को जरा पैसा हो, इसके लिए वहाँ सब कुछ है, लेकिन ऐसे वैसों को तो कोई पूछता ही नहीं। वहाँ तो रोए रुलाई नहीं नहीं आती थी, मरने की दुआएँ मांगा करते थे। फकीरा ने लाल लाल रोटी कपड़े पर रख दी और दोनों टुकड़े तोड़ तोड़ कर खाने लगे। फकीरा बोला, भैया, जरा चुपके चुपके खाओ, अम्मा सुन लेगी तो चिल्ला चिल्ला कर रात भर ना सोने देगी। घसीटे ने शक और हैरत से फकीरा की तरफ़ देखा। तुम तो कहते हो वो बिल्कुल नहीं सुनते। हाँ, मगर न जाने क्या बात है कि खाना खाने की आवाज़ सुन लेती है और खाने को वो भी पा लेती है और फिर बाप बाप करने लगती है। घसीटे बुझते अंगारों की तरह तकने लगा। इसका हलक इतना सूख गया था कि मुँह का नवाला बिला पानी के घोंट के ना उतार सका।
घसीटे घर के द्वारे होठों पर बकरी का मस्का मिले, धूप में नंगे बदन बैठा अपने मैले कुर्ते के चुलवे चुन रहा था। कई रोज से हाथों, पैरों और होठों को चटखा देने वाली सर्द हवा के तेज झक्कड़ चल रहे थे, जिनमें सैकड़ों मील का गर्द गुब्बार भरा था, जो नाक और हलक में घुस रहा था। खेतों के पौधे और दरख्त हवा की चोट खा खा कर झुक जाते थे और बेकसी से अपने पत्ते थरफड़ाते थे, जैसे हवा से फरियाद कर रहे हों कि अब तो लिल्लाह जान छोड़ दे। खेतों में किसान अपनी चादरों को बदन पर समेटे, हाथ पांव सुकेड़े, कंधों को आगे झुकाए सुसु कर रहे थे। हर जगह इतनी जा, इतनी उजाड़ उजाड़ थी और हर चीज इतनी दुख भरी कि बेख्तियार जी घबरा घबरा कर कहता था कि चलो कहीं भाग चलें। घसीटे धूप में बैठा कांप रहा था और कलकत्ता को याद कर रहा था। आने के दूसरे ही दिन वो टूटे फूटे वीरान छप्पर बकरियों की मूत के खर और अपनी माँ बाप, माँ की बाप बाप से घबरा गया था। दिन भर भूख में बहलाना और बकरियां चराना और रात को बर्रे की रूखी सूखी रोटी और कभी कभी तो रात को भी फाका। फिर यहाँ की सर्दी बदन है कि कटा जाता था। ओढ़ने को कहो या पहनने को, दो आदमियों के बीच में एक सबसे बड़ी कुफ्त ये कि जवानी के 25 साल कलकत्ता में गंवाने के बाद घसीटे को यहाँ की किसी चीज से अब लुत्फ ना आता था। चौपाल की बातें रूखी फीकी, गांव की औरतों में शर्म और खिंचाव, फिर जिस सफेद पोश को देखो थानेदार की तरह अकड़ दिखाता था और फकीरा वो तो बात बात में बाप बनता है। सब मुसीबतों से बड़ी मुसीबत ये कि पैसा कमाने का कोई रास्ता नहीं। दमड़ी दमड़ी के लिए फकीरा की मोहताजी, हर बात में इसका दस्त नगर रहना। घसीटे चुलवे मार रहा था और कलकत्ता से आने पर पछता रहा था। वो दुकानों के तख्तों पर रात काटना, वो सड़कों पर जो जाड़ों में बर्फ की सिल्ली और गर्मियों में दहकता हुआ तवा होती थी, खच्चर की तरह रिक्शा लेकर दौड़ना, वो कभी कभी तीन तीन फाके कर लेना, अपने घर की इस जिंदगी से लाख दर्जा बेहतर था। वो कलकत्ता की एक पैसा वाली सिंगल चार, वो धेले वाला पान का बेड़ा, वो पैसे की पच्चीस बेड़ियां और ये वो नेमतें थीं जिनके लिए वो यहाँ तरस गया था। घसीटे ने एक ठंडी सांस भरी और दूर तक फैले हुए मटर के खेतों की तरफ देखा। मेरी जिंदगी भी क्या जिंदगी रही है। पंद्रह सोलह बरस के सीन तक बाप के खजानों की मार खाई, खाने पीने को तरसते रहे, फिर हिम्मत करके कमाने खाने के लिए शहर भागे। वहाँ महीनों ठोकरें खाई, कहा चलो कलकत्ता चलो, वहाँ पहुँचते अच्छी सी नौकरी मिल जाएगी और सब पाप कट जाएगा। कलकत्ता के पच्चीस बरस, ओहो, कोई कोशिश नहीं रखी। रिक्शा तक चलाई, सेठ जी ने कहा गाड़ी ले लेना तो जमानती लाओ, मैं किसे लाता। जो वहाँ के रहने वाले थे, एक दूसरे को जानते थे, घरेने, घराने के घराने रहते थे, जमानतें ले आते थे। लक्ष्मण बोला, दो आने रोज दो, कलोटा तो महाजन जमानती हो जाएगा। दो आने रोज इसे दे दिए, फिर भी साले सेठ ने टूटी फूटी गाड़ी दी। इसे दूर ही से देखकर लोग दूर हट जाते थे। जब सेठ से खुशामद करो कि एक अच्छी गाड़ी दे दो तो वो अकड़ कर कहता था, कुछ रुपया जमा कराओ ना। रुपया बचता तो कैसे बचता, आमदनी भर तो कलोटा खा जाता था। चार साल दौड़े मगर रहे वही मोची के मोची। बुखार जो आया तो किसी तरह गया ही नहीं। अस्पताल में पड़े पड़े महीनों बीत गए। अच्छे हुए तो डॉक्टर साहब ने कहा, अब खबरदार रिक्शा ना चलाना और ना ज्यादा मेहनत का काम करना। फिर दो रुपया कर्ज उधार करके पान सिगरेट दिला दिया सलाई का होंचा लगाया। अब जो आता कहता, सीजर लाओ, नैनी कट लाओ, ये लाओ, वो लाओ। यह क्या था? कहते थे नहीं है साहब, नहीं है हुजूर। वो भी तमाशा कुछ दिनों रहा। ना बैठने को अच्छी जगह थी, ना अच्छा सामान था। इस पर जो कुछ भी आया हरामजादी भंगोई खा गई। ना जाने मुझ मुझे साले को औरत रखने की क्या पड़ी थी। लंगोटी में फाग। घसीटों को अपने ऊपर सख्त गुस्सा आया और अपने को खूब गालियां देने लगा। इतने में फकीरा सामने से आया और आते ही कड़ेपन से बोला, फिर तुमने चुरा कर दूध बेच लिया, अब हमारा तुम्हारा गुजर नहीं हो सकता, जहां जाना है चले जाओ। घसीटे ने जवाब दिया, कैसी चोरी, कुछ पागल हो गया है तू? रोज का यही किस्सा, रोज का यही किस्सा, बड़ा आया है घर से निकालने वाला। जैसे घर में मेरा हिस्सा ही नहीं और बकरियों में मेरा हिस्सा नहीं। घर में हिस्सा, बकरियों में हिस्सा, तो हिस्सा बटाएगा? काम का ना काज का, दुश्मन अनाज का। पच्चीस साल कलकत्ता में गंवाकर हमारी जान को आया है। गया था रुपया कमाने? घसीटे गर्म होकर बोला, कलकत्ता में कमाना कुछ आसान है? तो खुद तो जिंदगी भर कस्बा से बाहर नहीं गया और चला कल है कलकत्ता की कमाई की बातें करना। वहां वो कमाता है जिसके दस जानने वाले हों, जो इसके लिए तकड़म लगाए। वो कमाता है जिसके पास रुपया हो।
कुछ खोकर सीखो। काम कुछ दिनों के बाद आता है। आप ही आप, फकीरा ने तान से कहा। हाँ जो यहाँ से जाते हैं, रुपये के ढेर तो लेकर जाते हैं। बल्ली जो इतना रुपया लाया है तो कैसे लाया है? अब तो घसीटे तिलमिला गया। वो सब कुछ सुन सकता था, मगर ये कि इसने कलकत्ता में रहकर कुछ नहीं किया, बिल्कुल ही नहीं सुन सकता था। वो चिल्ला कर बोला, और तूने क्या कर लिया? चुट्टा कहीं का। इन बकरियों में, इस घर में क्या मेरा हिस्सा नहीं था? सबका सब बेचकर खा गया। ला मेरा हिस्सा दे, मैं आज ही इस मनहूस गाँव से जाता हूँ, बेईमान कहीं का। घसीटे से बन नहीं पड़ता। पड़ता था कि अपना सर फोड़ डाले या जान निकाल कर रख दे। क्या करे जो फकीरा को यकीन दिला दिला दे कि कलकत्ता में मैंने कोई कोशिश उठा नहीं रखी। कुछ यूँ ही तू तू मैं मैं होती रही, फिर फकीरा बड़बड़ाता हुआ अंदर चला गया। देर तक वो अंदर से और ये बाहर से बड़बड़ाते रहे। यह किस्सा आज कुछ नया नहीं था, बल्कि पूरे चार महीने से हो रहा था। रोज यही झगड़ा उठता और रोज यही बातें होती और रोज दोनों इसी तरह बड़बड़ा कर बड़बड़ा कर चुप हो जाते। रात जब रूखी रोटी खाकर घसीटे बिस्तर पर बैठकर हुक्का गुड़गुड़ाने लगा तो फिर एक ठंडी सांस के साथ कलकत्ता की याद आई और वो सोचने लगा, शायद अब मैं हमेशा के लिए इस उजाड़ गाँव में दफन हो गया। अब बाकी ज़िंदगी इसी तरह बिताना है। काश एक बार सिर्फ़ एक बार मेरे पास कुछ पैसा आ जाता जो मैं कुछ दिनों अपनी थकी मांदी आत्मा को सुख दे लेता। चालीस बरस की थकी मांदी आत्मा, मैं ये नहीं कहता कि बड़ा सा घर हो, दरवाजे भैंस बंधी हो, कठियों में अनाज भरा हो, घरवाली हो जो सारी के पल्लू से थाली साफ़ करे, इसमें दाल भात लाकर सामने रख दे। इसके पाँव में मोटे मोटे कड़े पड़े हों, जो बुद्धि की तरह आड़े आड़े एक तरफ़ झुके हुए हों, जैसे शर्माई साली का सर। बस मुझे तो बस इतना मिल जाए कि अपना एक अलग छप्पर हो, दोनों वक्त अपनी रूखी सूखी हो। बस अरे हाँ अपने पास कुछ तो हो। अब कहाँ घरवाली की ख्वाहिश और कहाँ बच्चों का अरमान। चालीस का सिन होने को आया। सिन का ख्याल आते ही दिल में एक तेज फूक उठी। अब दो चार बरस जवानी और है, फिर अंधेरा पाक जाने कब मौत आ जाए। एक ज़बरदस्त उमंग उठी कि जैसे बने एक बार और हाथ पाँव मार दो। थोड़ी देर तक सोचता रहा, फिर इसने फकीरा को पुकारा। भैया फकीरा फकीरा प्यार की पुकार सुनकर फ़ौरन पास आ गया। जब वो आराम से बैठ गया और हुक्का का एक दम ले चुका तो घसीटे बोला, मैं ये कब कहता हूँ कि मैं कुछ करूँगा नहीं, मगर कोई काम भी तो ऐसा हो कि जिससे कुछ मिले। अरे भैया, तुम कहते हो कि कलकत्ता में मैंने पच्चीस बरस भाड़ झोंका, मगर मैं कहता हूँ कि मैं कम से कम इतना तो सीख ही गया हूँ कि कौन काम कल चल सकता है और कौन नहीं। तुम कहते हो फेरी लगाएं, ये करें वो करें, सच कहता हूँ कि इनमें कुछ नहीं धरा है। पैसे वालों के सामने कौन अपना रोजगार जमा सकता है। घसीटे ये कहकर इसी तरह खामोश हो गया जैसे अभी बात नहीं हुई है। फिर फकीरा की तरफ देखकर बोला, अगर कुछ मिल सकता है तो इसी तरह जैसे हम कहते हैं, मगर जो हम कहते हैं वो तो तुम मानते ही नहीं। इसमें तुम्हारा भी भला है, हमारा भी भला है। कौन जानेगा हम कैसे कमाते हैं, और जान भी गया तो क्या, जब हमारे पास पैसे होंगे तो सब हमारी बुराई को भी अच्छा ही कहेंगे। जोगियों को देखो, इनके घर हुन बरस रहा है। उनको कहने को हम शरीफ और वो रजील, मगर कौन किसकी खुशामद करता है। हम ही हैं जो आए दिन दौड़े जाते हैं कि अच्छे मंगलू सेर भर आटा उधार दे दो, दो कंकड़ियां नमक दे दो, जरा सी तंबाकू दे दो। वो टाल मटोल भी करते हैं, धुतकार भी देते हैं, मगर हम फिर जाते हैं। ना जाएं तो क्या करें क्या। फकीरा बैठा चुपचाप सुनता रहा। घसीटे दम लेकर फिर कहने लगा, और हम तो कहते हैं कि सब हमको छोड़ भी दें तो क्या, क्या कोई लड़का लड़की ब्याहने को बैठे हैं हम? हम दोनों चैन से अलग ही रह लेंगे। घसीटे ने एकदम से कुछ याद करके फकीरा की तरफ माने खेज नजरों से देखा और फिर कहा, हाँ तुम्हारा शादी ब्याह करना है, रुपया देखकर सभी लड़की देने को राजी हो जाते हैं, और नहीं तो फिर अपनी बिरादरी में ना सही किसी और में ही सही। अरे हाँ, इस तरह तो कहीं भी नहीं कर सकते। और फिर ये अम्मा के लिए भी अच्छा है, जब पैसे होंगे तो इनको भी खूब खाने को मिलेंगे। ये आधी कहानी है। कहानी का बाकी हिस्सा मैं आखिरी कोशिश के पार्ट टू में लेकर आऊंगी। अब इजाजत दें, अल्लाह हाफिज।